नमस्कार, डेली एडिट्विल एनलेसिस में आपका स्वागत है। इसी प्रशन के इडिट्विल हम देखते हैं कि जो आगे के आर्टिकल के सार हैं वो क्या है। तो चले शुरुआत करते हैं। सबसे मत्मुन बात यहां पर यह है कि उमान के सुल्तान जिनका नाम है सुल्तान हैथम बिन तारीक यह 16 दिसंबर से भारत की राज्की यात्रा पर हैं। और जनवरी 2020 में उमान के सुल्तान जो सुल्तान कबूस थे उनका जब निधन हुआ था तो उनके बात सुल्तान हैथम बिन तारीक ने उमान का पदभार समाला है और उसके बात से यह इनकी पाहली भारत यात्रा है। हाँ अगर हम भारत के प्रधान मंतरी की बात करें तो प्रधान मंतरी नरेंद मोदी ने फरवरी 2018 में अपनी पहली ओमान की यात्रा की थे और उसको एतिहासिक यात्रा करार दिया गया था क्योंकि उस यात्रा के दौरान भारत और ओमान के बीच में व्यापार, रक्षा औ अब हम एक नजर अगर डालते हैं ओमान की भौगलिक इस्थिती पर तो हम क्या देख रहे हैं कि अरब खाड़ी छेत्र में जो ओमान है वो भारत का निकटतम पड़ोसी देश है पहली बात तो यहां पर यह दूसरी बात ओमान सौधी अरब अमीरात और सौधी अरब तो यह जो हमें तीनों के तीनों देख रहे हैं यह ओमान खाड़ी छेत्र में भारत के प्रमुक रननीतिक साज़ेदारों की एक टिकड़ी की रूप में यह उसको पूरा करते हैं उसके अलावा अगर हम और थोड़ा सा मैप में देखें तो हम यहां पर क्या देख रहे हैं हम उसके अरब सागर के साथ साथ उमान की खाड़ी के साथ फारस की खाड़ी और अदन की खाड़ी के ओर जो जाने वाली तट रिखा है उससे सटे होने के कारण उमान का जो रणनीतिक स्थान है वो भारत के लिए काफी महत्पूल हो जाता है भारत और उमान के जरा समंधों पर एक नजर डालते हैं तो शुर्वाद करते हैं सुरू से उमान के शाषक परिवार जो है वो हमेशा से भारत के साथ निकट रहे हैं सुल्तान कबूच के अगर बात की जाएं तो भारत के परति उनका रुख हमेशा से अनुकूल रहा है और उन्हों ने भारती कमपनियों, भारती प्रिशेवरों और कई प्रियुजना को उमान में आमंत्रित किया है और यहां तक कि भारत और उमान के लोगों के बीच भी काफी मधुर सम्मंद रहे हैं उसका एक कारण यह भी है कि लगबख साथ लाख लोगों का एक बड़ा भारती समुदाय उमान में रहता है तो इसलिए भारत और उमान के बीच लोगों के आधार पर भी काफी महत्पुर सम्मंद है सित युद्ध के युग के दोरान की बात करते हैं सित युद्ध का मतलब यहाँ पर यह हो गया कि एक ऐसी वैस्विक विवस्था जो चली थी 1945 से 1991 के बीच में जहां पर की विश्चु का धुर्वी करण हुआ था एक तरफ था United States of America और दूसरी तरफ था Union Soviet Socialist Republic और यह 1990 तक इसलिए चला क्योंकि उसके बाद Soviet Sun का विगटन हो गया था तो उस युक की बात यहाँ पर हो लिए जबकि अरब दुनिया के अगर हम बात करें तो भारत के परती ना होकर पाकिस्तान के परती उनका रुख काफी नरम था और वे उसके समर्थक भी थे लेकिन इस दोरान भी एक मात्र ओमान ही एक ऐसा खाड़ी देश था जिसने भारत के लिए अपने दरवाजे खुले रखे थे और तो और हमेशा से यह देखा गया है कि संगर्स गरस्त छेत्र में ओमान एक शांती का दूइप रहा है शांती का दूत रहा है वह कैसे वह इसलिए क्योंकि ओमान की जो विदेश नीती है या जो ओमान के वैदेशिक नीती है वह सयम और मद्धसता के इन दोहरे पहलों पर आधारीत है वह इस तरीके से कि एरान के परती उसका हमेशा से दृष्टिकौन वैभारिक रहा है साथी साथ पश्वी सक्तियों और खाड़ी सयोग परिसद में शामिल जो देश हैं उनके साथ भी वह अपने आपको संतुलित करके रखता है और यह हमेशा से सुनिश्चित करता है कि जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज है या हॉर्मूज जल्टवरू मद है वह कभी बंद ना होने पाए इसमें हमने क्या देखा जी सी सी या खाड़ी सयोग परिसद तो इसमें च्छा देश हैं जो आप मैप में देखे क्या देख रहा हम इसमें सौदी अरब, बहरीन, कुवेट, कतर, युएई और उमान अब हमने जो यहां पर बात की कि अलग-लग देशों के साथ वो हमेशा से सयम और मतिस्ता के साथ रहा है उमान तो देखिए कैसे, सबसे पहली बात यहां पर यह है कि जुलाई 2015 में जब इरान परमानुस समझोते की बात हो रहे थी तो उसमें भी उमान ने काफी महत्पन भूमिका निवाय थी, उसके बाद आगे देखिए खाड़ी सयोग परिसद के आधार पर जब कतर के साथ जो अन्य देशे जब उन्होंने राजनी गतिरोध पैदा किया था तो उस राजनी गतिरोध के दोरान भी उमान ने जून 2017 में कतर के साथ राजनी समंध तोड़ने में सौधी अरब और अन्य देशों के साथ सामिल होन के सदस्यों के साथ 2014 का जो समझोता हुआ था उसका उसने उलंगन किया था लेकिन यहाँ ओमान ही था जिसने की सब के बीच एक बेहतर मत्यस्ता को बनाया उसके अलावा 2019 में जब फारस की खाड़ी संकट उत्पन हुई थी उस समय जब सविंकतराज अमेरिका और इरान दो कि 13 जून 2019 को उमान की खाड़ी से यातरा के समय अमरिकी दल पर इरान की द्वरा हमला किया गया था उसकाद अमरिकी राश्पती ने इरान की खिलाव खाड़ी चेतर में रॉकेट दागे और अमेरिकी रक्षा और परतिरोध बढ़ाने की योजना को भी उसने मंजूरी दे जिससे एक पर फिर इस चेतर में उमान की क्या रणनीतिक महत्तोय और उमान का क्या महत्तोय वह खुद बखुद रेखांकित होता है अभी जिस अबरहाम समझोते की हमने बात की उस अबरहाम समझोते निया निरधारित किया यूई और बहरीन इस्राइल में अपने अपने दूतावास को इस्थाबित करेंगे और परेटन, व्यपार और सुरक्षा साइद कई छेतरों में इसराइल के साथ मिलकर काम करेंगे अब हम देखते हैं कि भारत और उमान की रणनीतिक साज़ेदारी आखिर किस इस तर की है तो देखिए रख्षा और सुरक्षा जुड़ भारत और उमान के मद्द की रणनीतिक साज़ेदारी का एक प्रमुक इस्थम्भ है और 2005 में हस्ताक्षरित एक समझोता ग्यापन या Memorandum of Understanding इसके द्वारा भारत और उमान की रणनीतिक साज़ेदारी शासित होती है उसके बाद अगर हम आगे देखें तो नॉमबर 2008 में भारत के उसमे के प्रधान मंतरी मनमुहन सिंग ने उमान की यात्रा की थी और उस यात्रा के दौरान भारत उमान दोनों के मद्द में रणनीतिक साज़ेदारी पर हस्ताक्षर किये गे थे और यह जो रणनीतिक साज़ेदारी है यहाँ आपसी विश्वास और साजा हितों के दोरे इस्तंभों पर आधारित है फिर अगर हम आगे देखें तो उमान पहला खाड़ी देश है जिसके साथ भारत के रक्षाबलों के सभी तीनों अंग स्विक्त अभ्यास करते हैं बात हो रही यहां पर किसकी स्थल की वायू की और नौसेना की फिर कर हम आगे देखते है तो 2012-13 से एक भारती नौसेनिक जहाज समुदरी डकेती विरोधी अभ्यानों के लिए उमान की खाड़ी में वर ड्विटी पर लगातार बना हुआ है वहीं फिर देखिए कि उमान भारती सेन विवानों द्वारा भी उडान और पारगमन की अनुमती दे दी है उसने मतलब यह है कि जो भारती सेन विवान है वह उमान के आसपास के खेतरों में आराम से जा सकते हैं फिर भारत के परधान मंत्री मोदी ने जो 2018 की उमान की यातरा की थी तो उस यातरा के दोरान ड्विकम बंदरगाह पर एक मेमरंडम ऑफ अंडरस्टेंडिंग पर हस्ताक्षर किये गेते और इसके बाद यह जो ड्विकम बंदरगाह का चेतर है उस चेतर में संचालित भारती नौसेनिक जहाजों को बेसिंग की सुविधाएं और अन्यरस्ट सुविधाएं यह समझोता परदान करता है अब जब एक नज़र ड्विकम बंदरगाह पर हम डालते हैं मैक के तुरू यह देखी है पोर्ट आफ ड्विकम यहां पर यह उमान है तो हम यह पर क्या देख रहे हैं यह उमान के दक्शिन पूर्व में स्थित है और यह जो बंदरगाह यह HYND महासागर के बीच में जो हर्मुज है उस हर्मुज जलड़वरु मद्द के बाहर यह बनाओा आगे देखे, फिर जून 2019 में जब फारस की खाड़ी संकट उत्पन हुई थी तो उस दौरान भारती नौसिरा ने भारती ध्वजवाले जहाजों के सुरक्षित मारको सुनिशित करने के लिए उप्रेसिन संकल्प सुरू किया था और यहाभी अक्सर उमान के तट से संचालि और हाल के वर्सों के अगर हम बात करें तो दोनों देशों ने हिंद महासागर छेत्र में समुद्री सुरक्षा सुनिशित करने में भी काफी सहयोग इस्थापित किया है अब हम एक नजर डालते हैं इस रणननीतिक साजेदारी में व्यापार और वानिजी के दृष्टि को 7.5 बिलिएंड डॉलर से अधीक है उसके बाद वर्स 2022 के लिए उमान के कच्चे तेल निर्यात के लिए चीन के बाद भारत दूसरा सबसे बड़ा बाजार है फिर वहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि ऑक्टूबर 2022 में भारत और उमान ने उमान में रुपए डेबिट कार् और यह है National Payment Corporation of India के द्वारा इसे लाए गया है उसके अलावा भारत और उमान अंतरिच सयोग में भी एक दूसरे के साथ कैसे सयोग अस्थापित कर रहे हैं इसकी भी संभावना को देख रहे हैं साथी साथ आज का जो समय है जो आधनिक इलेक्ट्रोनिक उपकर्णों का ए साथी साथ महत्पूर्ण यहाँ पर क्या है वह है प्रस्तावित भारत मद्पूर्वी यूरोप Connectivity Corridor मतलब यहाँ पर है IMEEC तो पस्चिम एसिया में भारत को यूरोप से जोडने वाले इस कोरिडोर के बुनियादी धाचा परिजनाओं में भी उमान एक महत्पूर्वी निभा सकता है रही बाद भारत मद्पूर्वी यूरोप आर्थिक गलियारे की संभावित रूट की तो हम यहाँ पर यहाँ क्या देख रहे है इस रूट का मकसद है कि एसिया फारस की खाड़ी और यूरोप के बीच connectivity और आर्थिक एकी करण को बढ़ावा देना और इस ग अलग-अलग गलियारे है एक है भारत से अरव की खाड़ी तक का इस्ट कोरिडॉर और फिर दूसरा है अरव की खाड़ी को यूरोप से जोडने वाला नॉर्थ कोरिडॉर और इसी में एक है महतपून तथ यहाँ पर है कि भारत की स्तित एक झीजी कंसोटिया मैं जिसका न अब हम आते हैं निसकर्स पर, निसकर्स की रूप में यहां पर यह है कि पश्चिम एसिया के लिए भारत का प्रवेश द्वार है, कैसे तो एक एक जो पॉइंट से यहां पर वो काफी महत्पून है, जदा ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहली बात तो यह, कि भारत क्या चाहत जो है उसको परसार करना चाहता है, साती साथ, वो अपने पडोस का भी विस्तार करना चाहता है, तो इसके लिए भारत पश्चिम एसिया में गहरी भागेदारी और सहयोग की तलास कर रहा है, जिसमें ओमान एक महत्पून इस्तम है, फिर अगर हम आगे देखें, तो जो छ पातार व्यपार संबंद है, उस पर भी सीधा असर पड़ता है, तो यह ना हो, इसके लिए भी उमान महत्पून भूमी का निभाता है, साती साथ, यह जो छेत्र है खाडी का, वहाँ भारत का सबसे पुराना रनेतिक साज़ेदार और निकरतम पडोसी है कौन? उमान, और महत्पून समुहों का एक अभिन अंग भी है, जैसे अभी हमने क्या देखा, कि GCC की बात हो रही, उसका इसलामिक सहयोग संगठन की, अरब लीक की, तो इस दुष्टी कौन से भी, उमान काफी महत्पून है, साती सार, दोनों देस, मतलब भारत और उमान, दोनों देस खु भारत का अपना एक परवेश द्वार है, और इसराइल और हमास के बीच में जो वरतमान में युद्ध चल रहा है, और इस युद्ध के वातावरण में, ओमान के शासक का भारत की राज की यात्रा और भी महत्पून हो जाती है, तो इस प्रकार, डेली एडिटोरल एनासे स समंदित आज की इस वीडियो को हम यहीं विश्राम देते हैं, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, आपके साथ नमस्कार